नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका प्रकाश क्लासेस के ऑनलाइन क्लास में। आज हम लोग जो है संधि पढ़ने जा रहे हैं, जो उत्तर प्रदेश पुलिस, कांस्टेबल, लेखपाल और यूपी टेट की परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से कई प्रश्न पूछे भी जाते हैं। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं संधि। संधि क्या होता है, ठीक है, संधि क्या होती है, ठीक। संधि का देखिए, अगर हम लोग अर्थ समझना चाहें, संधि का अर्थ क्या है, तो संधि का अर्थ होता है संयोग, ठीक, या समझौता, ठीक है, या एक तरह का, एक तरह का वर्ण विकार, ठीक। संधि का अर्थ होता है संयोग, समझौता या एक तरह का वर्ण विकार। यानी कि संधि जो होती है, संधि में सिर्फ एक ही कार्य होता है, या तो वर्णों का विकार होगा, यानी कि वर्णों का मेल होगा, या फिर समझौता होगा, या संयोग होगा। पुराने समय में राजा महाराजाओं के बीच संधियां हुआ करती थीं, यानी कि समझौते हुआ करते थे। वैसे ही अब हमारी जो हिंदी भाषा है उसमें वर्णों के भी बीच एक समझौता होता है, यानी कि मेल होता है और संयोग होता है, ठीक। अगर हम इसकी डेफिनेशन के तौर पे देखना चाहें तो क्या कहेंगे कि दो वर्णों के मेल को, दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, ठीक। दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, या हम ये कह सकते हैं दो वर्णों के मेल से जो विकार होता है, दो वर्णों के मेल से जो विकार होता है उसे संधि कहते हैं। और विकार का जो अर्थ होता है वो होता है परिवर्तन, ठीक है। विकार का मतलब होता है परिवर्तन, यानी कि दो वर्णों के मिलने से जो परिवर्तन होता है, जो विकार होता है, उसे हम लोग संधि कहते हैं, ठीक है। अब संधि हमारी होती कहाँ कहाँ है, कहाँ नहीं होती है, तो इस, इसके लिए हम थोड़ा सा और समझ ले रहे हैं। जैसे कि हमारे पास दो शब्द लिखे हुए हैं, दो शब्द कौन कौन से लिखे हैं, जैसे लिखा हुआ है परम प्लस अर्थ, परम प्लस अर्थ। अगर पहला शब्द हमारा, प्रथम शब्द जो है वो है परम, ठीक, ये हमारा प्रथम शब्द है, और द्वितीय शब्द है हमारा अर्थ, ये द्वितीय शब्द हो गया, ठीक है। अब प्रथम शब्द है परम, परम में जो अंतिम वर्ण है वो है माँ, तो परम में जो अंतिम वर्ण है माँ, अगर हम इसे अलग करना चाहें तो परम प्लस आ, आ वर्ण निकल आएगा, यानी कि प्रत्येक व्यंजन वर्ण में आ वर्ण छिपा रहता है। तो परम में देखिए आ आ गया और अर्थ में जो आ है प्लस था था के ऊपर आ, इसे अलग कर दे रहे हैं। अब जो आ है और ये वाला आप दोनों मिल जाएंगे, यानी कि प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण। अर्थ द्वितीय शब्द है, इसका प्रथम वर्ण हो गया आ, और परम प्रथम शब्द है, इसका अंतिम वर्ण हो गया आ। यानी कि प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण जब दोनों मिलते हैं, दोनों के मिलने से जो विकार होता है, क्या विकार हुआ? और जब भी आ प्लस आ मिलते हैं तो हमेशा बनता है बड़ा आ। ठीक है, तो दो वर्णों के मेल से जो विकार होता है उसे संधि कहते हैं। ठीक, अब क्या विकार हो गया? जो आ प्लस आ मिलकर आ बना है, ये आ जाएगा इस माँ के अंदर। ठीक है, तो ये बन जाएगा देखिए परमा। जैसे बड़ा आ माँ के अंदर गया तो ये बन गया परमा, और इधर बचा है ये थ, थ के ऊपर रा, ये इसमें और जुड़ जाएगा तो ये बन जाएगा परमार्थ। क्लियर? तो परम प्लस अर्थ बराबर हो गया परमार्थ। ठीक है, परम प्लस अर्थ बराबर हो गया परमार्थ। यानी कि दो वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न हुआ उसे हम लोगों ने कहा संधि। यानी कि दो वर्णों के मेल को हम लोग कहते हैं संधि कहते हैं। ठीक है, अब संधि हमारी कहाँ कहाँ होती है? संधि जो होती है वो हमेशा दो रूपों में होती है, एक होती है ऐच्छिक रूप में और एक होती है अनिवार्य रूप में। ठीक है, एक होती है ऐच्छिक रूप में और दूसरी होती है अनिवार्य रूप में। ठीक, अगर प्रश्न ये भी परीक्षा में पूछ लिया जाए कि संधि जो है कितने रूपों में होती है, तो हमें याद होना चाहिए संधि सिर्फ दो रूप में होती है, एक होती है ऐच्छिक रूप में और एक होती है अनिवार्य रूप में। ठीक है, जो ऐच्छिक रूप में संधि होती है वो हमेशा होती है संधि वाक्यों में। ठीक है, और जो अनिवार्य रूप से संधि होती है वो होती है उपसर्ग में, प्रत्यय में और समास में। तो हम लोग समझ लेंगे, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ऐच्छिक रूप में संधि। और संधि हमारी जो होती है टोटल कितने प्रकार की होती है, अगर प्रकारों की बात करें संधि के, अगर प्रकारों की बात करें तो संधि हमारी जो होती है वो तीन प्रकार की होती है। ठीक, तीन प्रकार की होती है। कौन कौन सी होती है, जिसमें से हाँ नंबर एक है हमारी स्वर संधि। हम लोग कम समय में अधिक पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट वीडियो है और बगैर स्किप किए लास्ट तक देखिएगा। ठीक है, नंबर एक हम लोग पढ़ेंगे स्वर संधि, नंबर दो पढ़ेंगे हम व्यंजन संधि, व्यंजन संधि, और नंबर तीन पढ़ेंगे हम लोग विसर्ग संधि।
संधि हमारी तीन प्रकार की होती है। परीक्षा में आएगा कि संधि कुल कितने प्रकार की होती है, तो संधि हमारी जो होती है वो तीन प्रकार की होती है। नंबर एक स्वर संधि, नंबर दो व्यंजन संधि और नंबर तीन होती है विसर्ग संधि। यानी कि संधियां तीन हो गई, स्वर, व्यंजन और विसर्ग संधि होती है। ये हो गया हमारा संधि का प्रकार। ठीक, अब एक प्रश्न आता है कि संधि विच्छेद किसे कहते हैं? संधि विच्छेद किसे कहते हैं? तो देखिए, संधि का उल्टा होता है संधि विच्छेद, संधि का एकदम विपरीत होता है विच्छेद। संधि और विच्छेद दोनों शब्द एक दूसरे के विलोम होते हैं, यानी कि संधि का उल्टा हुआ विच्छेद। अब हमने इस शब्द को परम प्लस अर्थ को इसमें से हमने नियम लगाकर एक शब्द बना दिया परमार्थ। तो हम कह सकते हैं कि संधि के नियमों द्वारा बने शब्द को, संधि के नियमों द्वारा बने शब्द को पुनः मूल अवस्था में वापस ले जाना ही संधि विच्छेद कहलाता है। ठीक है, विच्छेद यानी कि संधि तो हम लोग पढ़ ही रहे हैं और यहाँ हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, यहाँ हम लोग पढ़ रहे हैं केवल विच्छेद। ठीक, विच्छेद क्या होता है? तो संधि परमार्थ में हमने जो नियम लगाया उस नियम के माध्यम से बन गया परमार्थ, यानी कि परम प्लस अर्थ में जो नियम लगाया उस नियम से हमारा बन गया परमार्थ। ठीक है, अब संधि के नियमों द्वारा बने शब्द को, शब्द क्या बना हमारा, परमार्थ बन गया। अब इस परमार्थ की बात कर रहे हैं कि संधि के नियमों द्वारा बने शब्द को पुनः मूल अवस्था में, पुनः मूल अवस्था में, जिस अवस्था में था वो पुनः मूल अवस्था में वापस ले जाना ही विच्छेद कहलाता है। ठीक है, मूल अवस्था में वापस ले जाना ही विच्छेद कहलाता है, जिसे हम लोग कहते हैं संधि विच्छेद। संधि का विपरीत होता है विच्छेद। ठीक है, अब परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है कि संधि हमारा किस प्रकार का शब्द है, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, ये क्वेश्चन भी आता है। तो संधि शब्द जो है हमारा पुल्लिंग होता है, इसे भी याद कर लीजिए। संधि शब्द जो है हमारा वो कैसा है, पुल्लिंग शब्द है। अब हम लोग पढ़ेंगे संधि के प्रकारों में तीन प्रकार की संधि हमने पढ़ी है, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। तो स्वर संधि को स्टार्ट करने जा रहे हैं, लास्ट तक बने रहिएगा। अब हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं स्वर संधि। स्वर संधि क्या होती है? अब स्वर संधि के नाम से ही स्पष्ट है कि जहां स्वरों के बीच में क्या होगी, संधि। स्वरों के बीच में जो संधि होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, स्वर संधि कहते हैं। अगर परिभाषा के तौर पे आप लोग लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं कि दो स्वरों के मेल से, दो स्वरों के मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है उसे स्वर संधि कहते हैं, उसे स्वर संधि कहते हैं। ठीक है, दो स्वरों के मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है उसे स्वर संधि कहते हैं। जब दो स्वर आपस में मिलेंगे, जब दोनों स्वर मिलेंगे, अगर एक भी व्यंजन आ गया तो फिर वहाँ स्वर संधि नहीं होगी, वहाँ होगी व्यंजन संधि। इसलिए समझ लीजिए, दो स्वरों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, जो परिवर्तन होता है, उसे ही स्वर संधि कहते हैं और कुछ नहीं। ठीक है, जैसे कि कोई एग्जाम्पल लिखा हुआ है रत्नाकर, मतलब रत्न प्लस आकर, रत्न प्लस आकर। तो रत्न में अगर हम देखें तो रत्न का अंतिम वर्ण, यानी कि जो हमारा प्रथम शब्द है इसका अंतिम वर्ण, अंतिम वर्ण बनेगा रत्न प्लस अ, और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण आ, और इधर क्या लिखा हुआ है कर। ठीक है, तो आकर को हमने अलग अलग कर लिया तो बन गया आ प्लस कर। अब देखो प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण जब दोनों मिलेंगे तो बनेगा जाके संधि। ठीक है, तो इसका अ प्लस आ, यानी कि दोनों सीटों पर देखिए स्वर है, इधर भी स्वर है और इधर भी स्वर है, तो दो स्वरों के मेल से जो विकार होता है उसे हम लोग कहते हैं स्वर संधि। और जैसे ये दोनों मिलेंगे तो यहाँ बनेगा बड़ा आ और बड़ा आ जाएगा रत्न के अंदर, तो ये हो जाएंगे रत्ना और कर और लगा हुआ है, ये हो गया रत्नाकर, यानी कि रत्न प्लस आकर बराबर हो गया रत्नाकर। अब बात आती है स्वर संधि के भेदों की। स्वर संधि के कितने भेद होते हैं? स्वर संधि के भेद जो होते हैं इनकी संख्या होती है पाँच। हिंदी में हम लोग पांच प्रकार के पढ़ते हैं। स्वर संधि के भेद कौन-कौन से होते हैं इन्हें भी हम लोग आसानी से समझ ले रहे हैं। हाँ, इन्हें भी थोड़ा हम समझ ले रहे हैं। तो स्वर संधि के जो भेद होते हैं देखो, जिसमें पहला है हमारा दीर्घ संधि, दीर्घ स्वर संधि। ठीक है, दूसरा है गुण स्वर संधि। ठीक है, तीसरा है वृद्धि स्वर संधि, और चौथे नंबर पे है यण स्वर संधि, और पांचवें नंबर पे आती है अयादि स्वर संधि। यानी कि जो स्वर संधि है हमारी वो टोटल पांच प्रकार की होती है। दीर्घ, दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण और अयादि, पांच प्रकार की हो गई। अब देखिए दीर्घ स्वर संधि, गुण, वृद्धि, दीर्घ गुण वृद्धि, ये जहां पर भी होते हैं तो इनका याद कर लीजिए कि जहां भी दीर्घ गुण या वृद्धि ये तीनों स्वर संधियां होंगी तो इनका प्रथम पद जो होगा, प्रथम पद वो सार्थक होता है। ठीक है, ये चीज याद कर लो। कहीं पर भी दीर्घ गुण वृद्धि इन तीनों में से कोई भी संधि है तो उसका प्रथम पद जो होता है वो होता है सार्थक। और अगर कहीं पे भी यण और अयादि है तो इनका जो प्रथम पद होता है, प्रथम पद सार्थक नहीं होता है, सार्थक नहीं होता है। तो अगर कोई शब्द आया जिसका प्रथम पद सार्थक है तो आप तुरंत समझ जाइए कि वो दीर्घ हो सकती है, गुण हो सकती है, वृद्धि हो सकती है, लेकिन यण और अयादि नहीं होती। जैसे कोई एग्जाम्पल लिखा हुआ है, हाँ, देवेंद्र, देवेंद्र, और इसे अगर हम अलग-अलग कर दें तो बनेगा जाके देव प्लस इंद्र। ठीक है, अब जो प्रथम पद है ये, अगर प्रथम पद सार्थक है, पद का मतलब होता है शब्द, तो जो प्रथम पद है अगर ये सार्थक है तो संधि दीर्घ हो सकती है, गुण हो सकती है, वृद्धि हो सकती है, लेकिन यण और अयादि नहीं हो सकती। इतनी बात समझ गए। अगर ये सार्थक नहीं है तो फिर दीर्घ भी नहीं होगी, गुण भी नहीं होगी, वृद्धि भी नहीं होगी, यानी कि यण और अयादि में से कोई भी एक संधि हो सकती है। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो तो नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करेंगे दीर्घ स्वर संधि की। दीर्घ स्वर संधि की कि दीर्घ स्वर संधि कहाँ होती है। ठीक है, अब देखिए इसके नाम से स्पष्ट है, दीर्घ का मतलब होता है बड़ा, दीर्घ का मतलब है बड़ा, यानी कि दीर्घ स्वर, जो दीर्घ स्वर हमारे होते हैं वो कौन से होते हैं? अ, बड़ा आ, यानी कि बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ और रिर। रिर भी इसी में काउंट कर लिया जाता है यहाँ पे, क्योंकि रिर जो होता है हिंदी में हमारा दीर्घ और ह्रस्व नहीं होता है, यानी कि केवल ह्रस्व ही होता है, दीर्घ नहीं होता है, ह्रस्व ही होता है, दीर्घ नहीं होता है। तो दीर्घ स्वर संधि जहाँ पर भी होगी तो इसकी पहचान होती है। इसकी पहचान क्या है?
कि दीर्घ संधि युक्त जो शब्द होते हैं, शब्द के मध्य में जो दीर्घ संधि युक्त शब्द हैं, शब्द के मध्य में बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ और ऋ, ठीक है, बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ और ऋ, इनकी मात्राएं लगी होंगी, ठीक है, मात्राएं लगी होंगी, ठीक है। जहां भी दीर्घ स्वर संधि होगी वहां शब्द के मध्य में बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ और ऋ, इनकी मात्राएं लगी होती हैं। सबसे अच्छी पहचान तो यही है। अब कैसे पहचानेंगे हम? बड़ा आ की जो मात्रा होती है वो इस तरह से लगती है, बड़ी ई की जो मात्रा होती है वो इस तरह से लगती है, और बड़ा ऊ की मात्रा होती है वो इस तरह से लगती है, और ऋ जो होता है हमारा वो ऐसे नीचे लगा रहता है, ठीक है। तो ये कहलाती है हमारी मात्राएं, यानी कि दीर्घ संधि युक्त जो शब्द होगा उस शब्द के मध्य में बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा ऊ और ऋ की मात्राएं लगी होंगी। नियम क्या होता है दीर्घ का मतलब? दीर्घ संधि का नियम क्या है? दीर्घ संधि का नियम है कि जब दोनों वर्ण मिलते हैं तो दोनों वर्णों के स्थान पर, वर्णों को हम लोग मान सकते हैं शीट, यानी कि प्रथम सीट और प्लस द्वितीय सीट, ठीक है, यानी कि प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण, प्रथम सीट और अंतिम सीट, दोनों सीटों पे समान स्वर होता है, ठीक है, ये इसकी पहचान है या नियम है, ये समझ लीजिए। दोनों सीटों पर, दोनों सीटों पर समान स्वर होता है, ठीक है, दोनों सीटों पे समान स्वर होता है। जहां भी दीर्घ संधि होगी, यानी कि अगर पहली सीट पर आ अथवा बड़ा आ है, ठीक है, तो दूसरी सीट पर भी आ अथवा बड़ा आ ही होगा, ठीक। अगर पहली सीट पर ई अथवा बड़ी ई है तो दूसरी सीट पर ई अथवा बड़ी ई ही होगी। अगर पहली सीट पर उ अथवा बड़ा उ है तो दूसरी सीट पर भी उ अथवा बड़ा उ ही होगा। अगर पहली सीट पर ऋ है तो दूसरी सीट पर भी ऋ ही होगा। अब देखो कंडीशन चाहे कोई भी हो, चाहे छोटा आ के साथ में छोटा आ हो, बड़ा आ के साथ में बड़ा आ हो, यानी कि कंडीशन कोई भी हो, दोनों कंडीशनों में जो बनेगा वो बड़ा आ ही बनेगा। इधर छोटी ई चाहे बड़ी ई, बड़ी ई या छोटी ई कुछ भी हो, हर कंडीशन में बनेगी बड़ी ई। ऐसी छोटो ऊ या बड़ा ऊ, बड़ा ऊ या छोटा ऊ कुछ भी हो, हर कंडीशन में बनेगा बड़ा ऊ ही। और रिर चाहे कोई भी हो, हर कंडीशन में रिर ही बनेगा, क्योंकि हिंदी में केवल एक ही रिर होता है, वो होता है ह्रस्व, दीर्घ नहीं होता है। ठीक है, तो ये तो हमारे नियम रहे कि दोनों सीटों पे समान स्वर होता है। ठीक, आ ई उ रिर, आ ई उ और रिर, दोनों सीटों पे समान स्वर होता है। अब देखिए कंडीशन क्या होगी, जैसे छोटा आ आया, इसके साथ में बड़ा आ भी आ सकता है, तब भी बड़ा आ ही बनेगा। छोटा सा आ के साथ में छोटा आ आया तब भी बड़ा आ ही बनेगा। ठीक, और बड़ा आ के साथ में अगर छोटा आ आया तब भी बड़ा आ ही बनेगा। अगर दोनों बड़ा आ आ गए, ठीक, तब भी बड़ा आ ही बनेगा। कंडीशन चाहे कुछ भी हो, सेम कंडीशन ई वाली पे लागू होगी, ऐसे ही ऊ और ऐसे ही ऋ, यानी कि सभी पे सेम कंडीशन लागू होगी, चाहे ई ई, ई ई, उ उ, ऋ ऋ, कुछ भी हो, अगर ई ई के साथ में ई है तो बड़ी ई ही बनेगी, चाहे ई कोई भी आए। ठीक, फॉर एग्जाम्पल अब हम कुछ उदाहरण समझ ले रहे हैं, उदाहरणों के माध्यम से थोड़ा अच्छा सा समझ में आएगा। जैसे पहला उदाहरण है हमारा नित्यानंद, नित्यानंद। ठीक, अब शब्द आ गया नित्यानंद में कौन सी संधि है, तो हमें पता है कि दीर्घ युक्त संधि युक्त जो शब्द होते हैं जिनमें दीर्घ संधि होती है उनमें बड़ा आ बड़ी ई बड़ो ऊ की मात्रा लगी होती है। यानी कि शब्द में देखिए बड़ा आ बड़ी ई बड़ो ऊ की मात्रा लगी है, अगर मात्रा लगी है तो संधि यहाँ पे कौन सी है, दीर्घ। 90% तो पहचान यही है कि जहाँ मात्रा लगी हुई हो वहीं से देखो आप पहचान हो जाती है। अगर यहाँ से हम लोग अलग अलग कर दें इस तरह से, ठीक, तो यहाँ देखिए क्या बचा है, यहाँ बचा है नित्य, तो नित्य तो अलग हो गया, ठीक, प्लस यहाँ जो मात्रा लगी है वो मात्रा लगी है बड़ा आ की, तो बड़ा आ तो इधर आ जाएगा। अब बचा नंद, क्या हो गया आनंद, नित्य प्लस आनंद बराबर क्या हो गया नित्यानंद। अब अगर इस तरह का शब्द आ जाए नित्य प्लस आनंद, एग्जामिनर पूछ ले कि नित्य प्लस आनंद में कौन सी शब्द है, नित्य प्लस आनंद में कौन सी संधि है, तो कैसे पहचानेंगे? तो हमें पता है कि दोनों सीटों पर समान स्वर होना चाहिए। तो हमने देखा नित्य का जो नित्य है, नित्य का अंतिम वर्ण क्या है इसमें आ, नित्य में से निकल जाएगा अ, और प्लस आनंद का बड़ा आ और नंद इधर कर देंगे, तो ये आ और ये आ, जब ये दोनों मिलेंगे तो यहाँ बनेगा बड़ा आ, ठीक। और ये बड़ा आ कहाँ जाएगा, नित्य के अंदर, तो ये बनेगा जाके नित्यानंद। ठीक, इतनी बात क्लियर, बन गया नित्यानंद। तो जो शब्द लेकर चले थे वही शब्द में प्राप्त हो गया, दो शब्द हम लेके चले वही शब्द में प्राप्त हो गया, यानी कि दोनों सीटों पे समान स्वर होने पर हर कंडीशन में दीर्घ संधि ही बनती है। ठीक है, इसे नोट कर लो जरा एक बार, फिर हम लोग एग्जाम्पल की बात करते हैं। अब अगला एग्जाम्पल है हमारा विद्यारंभ। विद्यारंभ, ठीक, अब हमने देखा कि विद्यारंभ शब्द आ गया है, कैसे पहचानेंगे कि यहाँ पे दीर्घ संधि है? तो विद्यारंभ में देखिए यहाँ पे आ की मात्रा लगी हुई है, शब्द के मध्य में बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ या ऋ, इनकी कोई भी मात्राएं आपको दिखाई दें आप तुरंत पहचान लीजिए दीर्घ संधि है। तो विद्यारंभ में हमने देखा बड़ा आ की मात्रा लगी है, तो अगर इसका विच्छेद करेंगे तो यहीं से करेंगे जहां मात्रा लगी हुई है। ठीक है, और मात्रा लगी है तो देखो इधर क्या बनेगा जाके, इधर बनेगा विद्या। ठीक, और जो मात्रा लगी है वो मात्रा जो है वो है आ की। इतनी बात क्लियर, जो मात्रा लगी है वो आ की है, और इधर जो बचा है वो है रंभ, और रंभ इसमें जोड़ दीजिए यानी कि हो गया आरंभ। तो विद्यारंभ को अलग करेंगे तो बनेगा विद्या प्लस आरंभ। ठीक, और अगर इस तरह का शब्द आ गया विद्या प्लस आरंभ में कौन सी संधि होगी, या विद्या प्लस आरंभ बराबर क्या बनेगा, इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है तो देखिए किस तरह से करेंगे हम लोग। विद्या प्लस आरंभ में किस तरह से करेंगे, देखो विद्या में अंतिम वर्ण जो है वो क्या है, आ है, तो ये बनेगा जाके विद्या और आ अलग निकल जाएगा। ठीक, और आरंभ का जो आ है ये अलग रहेगा और रंभ। प्रथम शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण, जब ये दोनों मिलते हैं तो संधि होती है। ठीक है, तो आ प्लस आ मिलेगा तो बनेगा बड़ा आ, और बड़ा आ जब विद्य के अंदर जाएगा तो ये बन जाएगा विद्या, और इधर रंभ है ये और इसमें जुड़ जाएगा, ये हो गया विद्यारंभ। ठीक है, अब देखो जो शब्द लेके चले वही शब्द में प्राप्त हो गया, ये बन गया विद्यारंभ। ठीक, इस तरह अगला एग्जाम्पल है देखिए, हाँ, मुनीश्वर। मुनीश्वर, अब इसमें कैसे अलग करेंगे, हमने देखा जहां पे मात्रा दिखाई दे शब्द के मध्य में, जहां भी की आपको मात्रा दिख रही है वही मात्रा पे पॉइंट रखिए। हमें मात्रा यहाँ पे दिख रही है, अब यहीं से हम ऐसे अलग करेंगे। ये मात्रा है किसकी, ये मात्रा है बड़ी ई की, बड़ी ई की मात्रा है, तो हमने देखा बड़ी ई की जब मात्रा है तो इधर क्या बनेगा जाके मुनि, मुनि, ठीक, मुनि हो गया। अब मुनि बनेगा कि मुनि बनेगा ये आपको देखना है। कैसे पहचान करेंगे इसके कि मुनि बना है कि मुनि बनेगा। अब देखो कहीं भी जब आप लिखते हैं तो वर्तनी की दृष्टि से मुनि इस तरह तो, तो लिखा नहीं जाता है, तो मुनि में जब लिखते हैं तो हमेशा छोटी ई की पाई लगती है, मुनि, ये होता है मुनि प्लस। अब देखो यहाँ मात्रा जो लगी है वो बड़ी ई की है, तो बड़ी ई बाहर निकलेगी, आगे लिखा हुआ है स्वर, तो ये हो गया ईश्वर, यानी कि मुनि प्लस ईश्वर बराबर क्या हो जाएगा, मुनीश्वर। अब अगर इस तरह का शब्द आ जाए कि मुनि प्लस ईश्वर में कौन सी शब्द है, कैसे पहचानेंगे, तो हमने देखा मुनि, मुनि में क्या छिपा है ई, और इधर क्या छिपा है ई, यानी कि दोनों सीटों पे समान स्वर है। जब दोनों सीटों पे समान स्वर है तो संधि कौन सी है हमारी, दीर्घ, और दीर्घ संधि है तो ई प्लस ई मिलकर बनेगा बड़ी ई, और बड़ी ई जब इस मुनि के अंदर जाएगा तो ये बन जाएगा मुनि, और इधर है स्वर, यानी कि ये हो गया मुनीश्वर, जो लेके चले थे हमें वही प्राप्त हो गया। ठीक है, ऐसे ही एक अगला एग्जाम्पल है इसका, महेंद्र। महेंद्र, अब महेंद्र को हम अलग करेंगे तो कैसे करेंगे, जहाँ संधि लिखी हुई है वहीं से एकदम हम इसे अलग कर देंगे, जहाँ से संधि है वहीं से अलग कर देंगे, यहाँ से मात्रा लगी हुई है तो ये बन जाएगा मही, मही, मही ऐसे बनेगा, म हा पे बड़ी पाई मही, और प्लस देखिए बड़ी की पाई लगी है तो ये हो जाएगा इंद्र। इंद्र जब भी लिखते हैं हम छोटी की मात्रा बनाते हैं तो मही प्लस इंद्र। अब देखो मही प्लस इंद्र बराबर हो गया महेंद्र। अगर मही प्लस इंद्र आ जाए, पूछे यहाँ कौन सी संधि है, तो हम मही में निकाल लेंगे। यहाँ पे देखो ई है बड़ी ई और यहाँ पे है छोटी ई, यानी कि दोनों सीटों पे समान स्वर है, और दोनों सीटों पे समान स्वर होता है तो संधि होती है हमारी दीर्घ। यानी कि आप लोग बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि दीर्घ संधि क्या होती है। और ज़्यादा एग्जाम्पल पढ़ने हैं तो हमारे दूसरे वीडियो को देखिएगा। इसके बाद हम लोग कल पढ़ेंगे गुण स्वर संधि। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।